हेलो बच्चों, welcome to GanitAnk। मैं हूं अंकुश और हम लास्ट मिनट JEE Mains की रिवीजन सीरीज़ में हैं और आज ये है डे थ्री, जब हम पढ़ने वाले system of linear equations. Again a very simple topic बच्चों, ये मैट्राइसेस टॉपिक का पार्ट है, डिटर्मिनेंट एंड मैट्राइसेस टॉपिक का, और हमेशा इस पर क्वेश्चन होता ही है। तो ये अगेन प्लस फोर के लिए बहुत अच्छा टॉपिक, ठीक। सो ये थर्ड ईजीएस्ट टॉपिक हम लोग देख रहे हैं और यहाँ कॉन्सेप्ट बहुत छोटे से, तो कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो मोस्ट आस्क्ड टाइप क्या है। तो यहाँ पे बच्चों हमें मोस्ट आस्क्ड में ऐसे वर्ड्स मिलते हैं कि इक्वेशंस दी होती है, दे हैव ट्रिवियल सॉल्यूशन या नॉन ट्रिवियल सॉल्यूशन, ठीक है, ऐसे वर्ड्स, ट्रिवियल नॉन ट्रिवियल क्या है ये जानना है हमें। फिर सेकंड हमें ऐसे दिया होता है कि इक्वेशंस है, they have infinitely many solution, ठीक है, ऐसे वर्ड, तो इसके लिए क्या होता है। या कभी-कभी होता है equations has non zero solutions, right, तो इसका मतलब क्या, राइट। तो ऐसे कुछ वर्ड्स मिलते हैं बच्चों, तो हमें इस तरह के जो वर्ड्स है इसका मीनिंग क्या, क्या यूज़ करना है, राइट, वो जानना है इस सेशन में, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं कॉन्सेप्ट रिवाइज करते हुए। तो सबसे पहले इसको दो पार्ट में बांटेंगे हम। तो फर्स्ट है non homogeneous linear equations. Non homogeneous linear equations का मतलब है कि वी हैव लीनियर इक्वेशंस, मतलब डिग्री वन की इक्वेशंस है एक्स वाई जेड में। तो फर्स्ट इक्वेशन है a one x plus b one y plus c one z equal to d one, constant term कुछ रहेगा तो इसे कहते हैं नॉन होमोजेनस, राइट। फिर a two x plus b two y plus c two z equal to d two and a three x plus b three y plus c three z equal to d three. तो तीन इक्वेशंस है इन्वॉल्विंग थ्री वेरिएबल्स। तो हमने पढ़ा है क्रैमर्स रूल। तो क्रैमर्स रूल के हिसाब से हम एक्स क्या निकाल, कैसे निकाला जाता है, d x upon d, y is d y upon d and z is d z upon d. यहाँ पे डी का मतलब है कोफिशिएंट से बना हुआ मैट्रिक्स, राइट। ये देखिए आप a one b one c one, a two b two c two, a three b three c three, ये जो मैट्रिक्स बना है, ये डिटर्मिनेंट जो बना है, ठीक है, ये जो डिटर्मिनेंट बना है ये coefficients of x y z से बना है इन इक्वेशंस के, ठीक है। डी एक्स का मतलब है कि आप एक्स के कोफिशिएंट्स को रिप्लेस करोगे कांस्टेंट से। यहाँ जो कांस्टेंट है d one d two d three, अच्छे से देखिएगा जो इक्वेशंस में कांस्टेंट्स है वो एक्स के कोफिशिएंट्स को रिप्लेस करेंगे डी एक्स में। वैसे डी वाई में वाई के कोफिशिएंट्स रिप्लेस हो जाते हैं, ठीक है, तो वाई के coefficients d one d two d three से रिप्लेस हो जाते हैं और डी जेड में जेड के कोफिशिएंट्स, ठीक है। तो बच्चों ऐसा है, तो ये d x d y d z और डी ये होता है। तो x is given as d x by d, y is d y by d and z is d z by d, ठीक है। मैं यहाँ फिर से लिखूंगा, तो x is d x by d, y is d y by d and z is d z by d, ठीक है। ऐसा हो जाएगा बच्चों, ये इस तरह के इक्वेशंस आएगी, इस तरह के हमारे फॉर्मूले बनते हैं यूजिंग क्रैमर्स रूल। अब ये जो तीन इक्वेशंस हैं इनके सॉल्यूशंस कैसे होंगे, तो ये सारा डिपेंड करता है डी की वैल्यू पे बच्चों।
अब डी की वैल्यू नॉन जीरो है या डी की वैल्यू जीरो है। अगर डी की वैल्यू नॉन जीरो हो गया, मतलब यहाँ डिनोमिनेटर नॉन जीरो है बच्चों, तो इस केस को कहते हैं unique solution. The equations will have unique solution. हाँ, कंसिस्टेंट है, इक्वेशंस आर कंसिस्टेंट, तो सॉल्यूशन होता है मतलब कंसिस्टेंट होती है इक्वेशंस, ठीक है। बट एक ऐसे सॉल्यूशन होगा यूनिक सॉल्यूशन। अब डी जीरो हो गया बच्चों, तो यहाँ दो बातें आएगी। देखो अगर डी जीरो हो गया मतलब डिनोमिनेटर जीरो हो गया। आप देखते हो ना एक्स वाई जेड के यहाँ जो फॉर्मूलेज है उनको ऑब्जर्व करिए, राइट, मैं हाईलाइट कर रहा हूँ इनको, ठीक है। तो डी जीरो हो गया मतलब डिनोमिनेटर जीरो हो गया, तो अब आपको देखना पड़ेगा न्यूमरेटर्स भी जीरो हुए हैं क्या। अगर सारे ही न्यूमरेटर जीरो हो गए तो क्या आप समझ सकते हो जीरो बाई जीरो फॉर्म हो जाएंगे एक्स वाई जेड तीनों ही। तो इसे कहते हैं इनफाइनाइटली मेनी सॉल्यूशन, राइट। इन्हें क्या कहा जाता है, इनफाइनाइटली मेनी सॉल्यूशन की इक्वेशंस के सॉल्यूशंस कितने इनफाइनाइटली मेनी है। और अभी भी इक्वेशंस आर कंसिस्टेंट क्योंकि सॉल्यूशन है, सॉल्यूशन होने का मतलब है इक्वेशंस कंसिस्टेंट रहेगी। बट अगर at least one of them, at least one of d x d y d z अगर ज़ीरो नहीं होता है तो क्या होगा, अगर लेटर से डी जेड फाइव हो गया तो बेटा फाइव बाई ज़ीरो मतलब इन्फिनिटी होगा ना, तो इसका सोल्यूशन एग्जिस्ट नहीं करेगा, ठीक है, ठीक है। तो इसको कहते हैं नो सोल्यूशन या सोल्यूशन एग्जिस्ट नहीं करता है। तो यहाँ पे आती है इक्वेशंस आर इनकंसिस्टेंट. तो इनकंसिस्टेंसी कब आती है, जब सोल्यूशन नहीं होता है। और सोल्यूशन कब नहीं होगा बच्चों, देख रहे हो आप कि डी ज़ीरो है but d x d y d z जो है उनमें से कोई एक, एटलीस्ट कोई एक, तीनों नहीं हो तो ठीक है, नॉन जीरो वैल्यूज़ है, समझ रहे हो, ये कॉन्सेप्ट है बच्चों। तो अगर हमें कभी बोला जाए कि equations have infinitely many, right, आपको तो ऐसे याद रखना पड़ेगा कि इन्फाइनाइटली मेनी के लिए क्या होगा। अगर कभी बोला जाए कि इक्वेशन को इन्फाइनाइटली मेनी सोल्यूशन है, तो इन्फाइनाइटली मेनी का मतलब है डी जीरो और साथ साथ में d x d y d z सारा ही चीज़ जीरो होना चाहिए, ठीक। ज़्यादा वर्ड यही पूछा जाता है इन्फाइनाइटली, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा। तो ये हुआ पहला केस जहाँ पे नॉन होमोजेनियस मतलब कांस्टेंट टर्म्स प्रेजेंट है। अब सेकंड केस है homogeneous linear equation. Homogeneous linear equation में सर कांस्टेंट टर्म नहीं होते हैं, ठीक है। तो a one x plus b one y plus c one z equal to zero, वैसे ही a two x plus b two y plus c two z equal to zero and a three x plus b three y plus c three z equal to zero. तो बच्चों यहाँ जो डी है वो क्या होगा, कोफिशिएंट्स का matrix a one b one c one, a two b two c two, a three b three c three, जैसे हम लास्ट टाइम करे थे। और अगर आपको समझ में आ रहा है d x d y d z वो क्या होंगे, तो if you can understand first row को अगर आपने कांस्टेंट से रिप्लेस किया जैसे ऊपर का है तो ये जीरो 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 हो जाएगा और यहाँ पे फिर बी वन बी टू वगैरह वगैरह कुछ होगा तो it will be zero, right. D y भी जीरो एंड डी जेड भी जीरो, करेक्ट है बच्चों। तो यहाँ पे बस दो ही केसेस बनेंगे, वो दो केसेस क्या बनेंगे, क्योंकि हमें पता है क्रैमर्स रूल के हिसाब से एक्स क्या होता है d x by d, y है डी जेड बाई डी, एंड z है, राइट, वाई है d y by d and z है d z by d, correct. तो ये एक्स वाई जेड के फॉर्मूले जो हम बना रहे हैं, ठीक है बच्चों ना, ध्यान से समझ रहे हो ना। तो अब यहाँ पे डिपेंड करता है कि डी का वैल्यू जीरो है या नहीं है, तो डी का value non zero and D का वैल्यू जीरो। अगर डी का वैल्यू नॉन जीरो हुआ तो yes again unique solution, but वो सोल्यूशन क्या होगा, d x d y d z तीनों ही जीरो है, तो x will be zero upon something which is non zero, right, y भी zero by d and z भी जीरो बाई डी। तो इसे कहते हैं कि एक्स वाई जेड सभी जीरो है, तो इसे कहते हैं, कहा जाता है जीरो सोल्यूशन। बच्चों इसे एक और तरीके से ट्रिवियल सोल्यूशन भी कहा जाता है, ठीक है, इसे क्या कहा जाता है, ट्रिवियल सोल्यूशन, जीरो सोल्यूशन। अगर डी जीरो हो गया बच्चों तो आप समझ रहे हो सारे जीरो बाई जीरो फॉर्म होंगे, मतलब यहाँ पे इन्फाइनाइटली मेनी सोल्यूशन है, तो इसे कहा जाता है नॉन ट्रिवियल सोल्यूशन बच्चों, है ना, नॉन ट्रिवियल सोल्यूशन या नॉन जीरो सोल्यूशन, ठीक है, ऐसे वर्ड्स आपको दिखेंगे। तो कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ रहा है होमोजेनियस और नॉन होमोजेनियस के बारे में। होमोजेनियस इक्वेशन में आपको ऐसे वर्ड्स मिलेंगे नॉन ट्रिवियल। तो कभी अगर आपको कॉन्सेप्ट में ऐसे आता है कि equations has non trivial solution, तो आपको क्या क्या समझना चाहिए। नॉन ट्रिवियल सोल्यूशन तो पहली बात तो होमोजेनियस इक्वेशन होगी वो, और यहाँ पे डी जीरो होगा, करेक्ट, नॉन ट्रिवियल सोल्यूशन में डी जीरो होगा। या इनफाइनाइटली मेनी सोल्यूशन जैसे मैं कह रहा था, ठीक है, तो यहाँ क्या होगा, यस, तो d, d x, d y, d z सारा ही क्या होगा, जीरो होगा। मोस्टली ये दो ही क्वेश्चन होते हैं, राइट, जो पूछे जाते हैं। समझ में आया आपको थ्योरी, ठीक है। तो होमोजेनियस इक्वेशन क्या होते हैं, नॉन होमोजेनियस इक्वेशन क्या होते हैं, ठीक से देख लीजिए, लिख लीजिए। मैं कहूँगा please write down the concepts on any of your book, right. आपको ये बार बार देखना है, समझना है, ये क्वेश्चन हमेशा एक आता है बच्चों, ठीक है। चलिए एग्जाम्पल्स कैसे आए हैं देखते हैं। तो 2019 एग्जाम्स के मैंने कुछ क्वेश्चंस लिए हैं, देखिए कैसा कहता है पहला question, the greatest value of c for which system of linear equations has non trivial solution. अब हमने अभी पढ़ा है नॉन ट्रिवियल सोल्यूशन के लिए क्या होना चाहिए। आप देख रहे हो सारे कॉन्स्टेंट्स कैसे जीरो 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 है, मतलब राइट, ये होमोजेनियस इक्वेशन है, करेक्ट, वेरी नाइस बच्चों, इतना ऑब्जर्वेशन फटाफट आ रहा है, बहुत बढ़िया बात है, ठीक है। होमोजेनियस इक्वेशन है। For non trivial solution d should be equal to zero. D बनता कैसे है, कोफिशिएंट्स के मैट्रिक्स, राइट, कोफिशिएंट्स का डिटर्मिनेंट। तो one minus c minus c, पहली इक्वेशन में देखिए आप one minus c minus c आता है, सेकंड में c minus one c, third में c c minus one, correct. X Y Z के कोफिशिएंट्स हमने लिखे हैं। तो हम सॉल्व करेंगे बच्चों इसको, ठीक है। तो लेट्स एक्सपांड, तो one into one minus c square, ठीक है, minus of minus plus c, सबको आता है expansion, minus c minus of c square, फिर minus c into c square plus c equal to zero. एक बार हमेशा चेक कर लेना चाहिए जब भी आप एक्सपांड करते हो, ठीक है। तो one minus c minus c, c minus one c, ठीक है, सी सी माइनस वन, ये ठीक है। फिर इसके बाद में वन का one minus c square minus c का, ठीक है, तो minus c minus c square and again c square minus of this, तो बराबर है, ठीक है। तो अब इसको एक्सपांड करेंगे तो one minus c square minus c square minus c cube minus c cube minus c square equal to zero, ठीक।
So minus two c cube minus three c square plus one equal to zero. तो टू सी क्यूब माइनस का ये भी हो गया प्लस, बच्चों ऐसी इक्वेशन आ गई है। तो यहाँ से वैल्यूज़ क्या होगी, हम्म, आप क्यूबिक इक्वेशन सॉल्व करना होगा अगेन, लेकिन अगर आप ध्यान से देखो तो माइनस वन इसका एक राइट रूट है, तो आपको अगर नहीं पता हो तो पता होना चाहिए सिंथेटिक डिवीजन। आप देख रहे हो माइनस वन बाय ऑब्जर्वेशन एक रूट हमने निकाला माइनस वन, माइनस वन डालने से वो सेटिस्फाई कर रहा है। कोफिशिएंट्स लिखेंगे आप क्यूब के, टू, स्क्वायर का थ्री, सी का टर्म नहीं है मतलब जीरो और माइनस वन, पहला टर्म एज इट इज़। अब ऐसे मल्टीप्लाई करना होता है, तो माइनस वन इंटू टू किया, यहाँ माइनस टू आ गया, यहाँ एडिशन होगा थ्री और माइनस टू का तो वन, अगेन मल्टीप्लिकेशन तो माइनस वन, राइट, यहाँ माइनस वन आ गया, वन, करेक्ट। तो बच्चों एक फैक्टर तो हो गया। अब इसको सॉल्व कैसे, तो सी देखिए ये क्या होगा, two c square plus c minus one equal to zero, ये इक्वेशन है, ठीक है। और क्यूबिक है तो ये पहला टर्म भी सी प्लस वन आएगा। अब यहाँ पे फिर से फैक्टर्स माइनस टू के, ऐसे कुछ जो प्लस वन दे, two minus one, so two c square plus two c minus c minus this, देखिए तो क्या होगा, two c minus one into c plus one, ठीक, ऐसा कुछ आ रहा है। तो बच्चों यहाँ से क्या क्या हो रहा है, c plus one square into two c minus one equal to zero, ठीक है। तो सी की value minus one and half आ रही है, गॉट इट। तो ग्रेटेस्ट वैल्यू बोला है ना आपको, तो greatest value of this is option C which is half. ऐसे सॉल्व करना होगा, आप समझ रहे हो कैसे वो, यहाँ पे मैंने बहुत सारी बातें करा दी आपको। क्यूबिक इक्वेशन सॉल्व कैसे करते हैं, तो भाई जिसको पता नहीं ना सिंथेटिक डिवीजन कर लो, ठीक है, क्या होता है क्या नहीं होता है। फर्स्ट रूट ऑब्जर्वेशन से निकाला जाता है, फिर सिंथेटिक डिवीजन होता है, ठीक। देखो मैंने कैसे किया था ना, एक बार देखिए और एक बार देख लीजिएगा। ऐसे ही नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। If the system of linear equations has infinitely many solution, ठीक है, यहाँ पे कौन सा है इनफाइनाइटली मेनी सॉल्यूशन, सर अभी हमने देखा था है ना, अभी कॉन्सेप्ट में पढ़ा है। इनफाइनाइटली मेनी सॉल्यूशन का मतलब क्या है कि डी जीरो होना चाहिए पहले, फिर d x d y d z सारा ही जीरो होना चाहिए, ठीक है। आपको लैम्बडा और म्यू इस इक्वेशन में लैम्बडा म्यू है, यस, नॉन होमोजेनियस इक्वेशन है, करेक्ट। तो बच्चों सबसे पहले डी इक्वल टू जीरो करेंगे, तो for d equal to zero मतलब मैट्रिक्स या डिटर्मिनेंट कैसे बनेगा, कोफिशिएंट्स का one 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 two two one three lambda should be equal to zero. Expand करेंगे बच्चों, two lambda minus six minus of फिर lambda minus two plus three minus two equal to zero. देखिए क्या आएगा, सॉल्व करोगे आप तो पूरा, तो टू लैम्बडा और माइनस लैम्बडा तो लैम्बडा बन गया, minus six plus two mine plus one minus three, तो यहाँ से लैम्बडा की वैल्यू तो थ्री आ गई। आप सब सॉल्व करिएगा, ये मिल जाता है। आपको यू चाहिए है या म्यू चाहिए, वो जो भी है, तो क्या मैं समझ सकता हूँ कि भाई d x d y d z कोई भी एक जीरो कर दोगे, करेक्ट। तो लेट से आई से डी जेड जीरो होगा, डी जेड ही क्यों लिया सर, वो लैम्बडा का टर्म हट जाता है वहाँ पे, ठीक है। तो ये दोनों तो कॉलम वैसे ही रहेंगे, सिर्फ जेड वाला कॉलम जो है वो फाइव सिक्स म्यू से रिप्लेस हो जाएगा, ठीक है बच्चों। समझ आ रही है ये बात भी आपको कि डी जेड कैसे बनता है। अब यहाँ से हमें यू निकालना है, तो क्या होगा, one into two u minus eighteen minus of Then four minus six plus five three minus two equal to zero, correct. Minus eighteen plus two plus five equal to zero. तो कितना आता है बच्चों ये देखिएगा, ठीक है, क्या हो गया है यहाँ पे देखिए आराम से ना, एक बार कैलकुलेशन देखेंगे। टू you minus eighteen, ठीक है, माइनस ऑफ फिर फोर माइनस सिक्स तो माइनस टू हो गया, बराबर है, ठीक है, और फिर आखिर में फाइव थ्री माइनस टू, ठीक है, करेक्ट है। तो now what is the value that we are getting here, two u is equal to ये कितना है सेवन और ये इलेवन हो गया। आप देखिए कैलकुलेशंस करिए अच्छे से, one one five, okay, one two six and one three u, okay. तो two u minus eighteen minus of four minus six, four नहीं है ये यू है, करेक्ट, ये गलती हो गई है, है ना, ध्यान से देखिएगा, फोर नहीं है वो यू है, करेक्ट, गुड। सो यू और फोर में कन्फ्यूजन हो गया यहाँ पे। तो अब सॉल्व किया आपने u minus eighteen minus plus six, देखिएगा तो कितना आ रहा है, तो it comes out to be equal to seven, nice. तो अब you plus lambda पूछा था आपको, तो seven plus three it is equal to ten, correct, yes बच्चों, इस तरह दिस वाज यू। तो ऐसे सॉल्व करना है आपको इन्फिनेटली मेनी, समझे आप। चलिए और क्वेश्चंस देखेंगे, है ना, अलग अलग क्वेश्चंस देख रहे हैं हम लोग। अगर यहाँ पे क्या बोला गया, it has got non trivial solution. आप सबसे पहले वर्ड देख लीजिए क्या पूछा गया इक्वेशंस में, नॉन ट्रिवियल, तीन इक्वेशंस दिए, होमोजेनियस है, तो नॉन ट्रिवियल के लिए क्या होता है, d equal to zero. Concept तो अब सर बहुत क्लियर हो गया, करो अब आप सॉल्व, पॉज कर लो वीडियो को। तो क्या बनेगा डी यहाँ पे, one three seven minus one four seven sine three theta cos two theta two should be equal to zero. अब इसको भी सॉल्व करोगे आप, तो eight minus seven cos two theta, ठीक है, minus three into minus three into देखिए क्या होगा, minus two minus seven sine three theta, correct, फिर plus seven minus cos two theta minus four sine three theta equal to zero. हमेशा चेक कर लेना चाहिए कि सारी चीज़ें सही लिखी है आपने। One three seven minus one four seven sine three plus cos two and plus two. अब यहाँ पे तो क्या किया हमने, eight minus seven cos two theta, फिर माइनस थ्री, फिर minus two minus seven sine three theta and plus seven, फिर ठीक है, ओके यस सर, सब बराबर है। अब कॉस थीटा के टर्म्स देखेंगे पूरा, तो सॉल्व करोगे आप तो कॉस थीटा कहाँ कहाँ आता है, यहाँ पे है और यहाँ पे है, तो माइनस सेवन माइनस सेवन, तो it is minus fourteen cos two theta. Sine two theta के टर्म्स देखेंगे आप तो ये कितना रहा है, प्लस ट्वेंटी वन और ये माइनस ट्वेंटी एट, तो minus seven sine three theta, right, plus twenty one है और ये माइनस ट्वेंटी एट है। और कॉन्स्टेंट्स की बात देखेंगे तो एट प्लस सिक्स फोर्टीन, ठीक है, तो फोर्टीन, तो plus fourteen equal to zero. तो आप अगर डिवाइड करते हैं सेवन से, माइनस सेवन से, तो two cos two theta plus sine three theta, ठीक है, minus two equal to zero, ऐसी इक्वेशन आई है। Now let's convert everything in terms of sine. तो ये होगा two cos two theta is nothing but one minus sine, क्या हो जाएगा टू कॉस टू थीटा, तो टू इंटू कॉस थीटा का formula one minus two sine square theta लिख सकते हो आप, प्लस साइन थीटा का formula three sine theta minus four sine cube theta minus two equal to zero. Equation को सॉल्व करना पड़ेगा, ठीक है, तो टू और माइनस टू कैंसिल हो गया। ओके बच्चों, तो क्या क्या बचा, minus four sine square theta plus three sine theta minus four sine cube theta equal to zero. ठीक, अगर मैं यहाँ से साइन थीटा कॉमन निकाल लेता हूँ तो क्या बच रहा है, इट माइनस साइन थीटा अगर कॉमन निकाल लेता हूँ तो four sine square theta plus four sine theta minus three equal to zero, correct. तो साइन थीटा ज़ीरो आ रहा है और अगर आप सॉल्व करेंगे ये तो कितना होगा, माइनस ट्वेल्व, तो फैक्टर्स बनाने पड़ेंगे आपको, ठीक है। Four sine square theta plus six sine theta minus two sine theta minus three, तो साइन थीटा तो एक, ठीक है, एक फैक्टर तो बन ही रहा था यहाँ पे, साइन थीटा कॉमन था, तो ये हो गया साइन थीटा इंटू, यहाँ से अगर आपने टू कॉमन निकाला, two sine theta minus one into two sine theta plus three, तो you can see sine theta zero होगा या साइन थीटा हाफ होगा या two sine theta plus three, मतलब साइन थीटा वहाँ से माइनस थ्री बाई टू आएगा, ठीक है, ये माइनस थ्री बाई टू आएगा, तो ये तो रिजेक्ट हो जाएगा बच्चों, ये रिजेक्टेड। और यहाँ से वैल्यूज आएगी साइन थीटा ज़ीरो या साइन थीटा हाफ। तो अब हमें कहाँ चाहिए थीटा की वैल्यूज, कहाँ से कहाँ चाहिए, ज़ीरो से पाई के बीच में। अब ज़ीरो से पाई के बीच में अगर, तो theta is between zero to pi, तो ज़ीरो टू पाई वो भी ओपन ब्रैकेट है, तो साइन थीटा ज़ीरो कभी होगा ही नहीं, तो बस sine theta equal to half के लिए होंगे। कितने सोल्यूशन होंगे, यस टू सोल्यूशंस। कौन से कौन से, thirty degree and one fifty degree. तो नंबर ऑफ सोल्यूशन बोला गया है, तो number of solution will be two. समझ रहे हो बच्चों? तो इस तरह आपको सॉल्व करना है, ठीक है। अलग अलग क्वेश्चन से आपको अलग अलग तरीके से सॉल्व करने हैं। अगेन नेक्स्ट क्वेश्चन अगर देखेंगे आप तो क्या कह रहा है, non zero solution. Non zero solution का मतलब क्या, नॉन ट्रिवियल। नॉन जीरो ये वर्ड आपको नॉन ट्रिवियल के बारे में ही बात कर रहा है। फिर से डी इक्वल टू जीरो होगा। आप अब समझ रहे हो थ्योरी बहुत ईजिली। यस, इतने जल्दी आप चार मार्क्स हासिल कर सकते हैं इस टॉपिक में। One K three, right, three K minus two, two four minus three equal to zero. इसको सॉल्व करेंगे आप तो के की वैल्यू इलेवन आएगी। आप सॉल्व करिएगा, ठीक है। जैसे के की वैल्यू इलेवन आ गई, अभी देखिए यहाँ पे ना कुछ और पूछ लिया है, X Z by Y square ऐसा कुछ पूछ लिया है, तो अब इसको सॉल्व कैसे करें? तो बच्चों इक्वेशंस को फिर से लिखेंगे, तो के को इलेवन रख के x plus eleven y plus three z equal to zero. Next is three x plus eleven y minus two z equal to zero and next is two x plus four y minus three z equal to zero. ठीक है, ऐसा कुछ आया है। ओके, अब ये इक्वेशन वन है, ये इक्वेशन टू है, ये इक्वेशन थ्री है। तो लेट्स से वन एंड थ्री को ऐड करेंगे, तो हम वन एंड थ्री को ऐड करें अगर, तो x plus eleven y plus three z equal to zero, two x plus four y minus three z equal to zero. तो ऐड किया हमने तो क्या बन रहा है, कैंसिल, तो it is three x plus fifteen y equal to zero. ठीक है बच्चों, तो यहाँ से three x is equal to minus fifteen y, तो एक्स बाई वाई जो है ना वो माइनस फाइव आ रहा है। This first thing that we are getting. Okay बच्चों, नेक्स्ट अगर हम लोग, हमें क्या क्या चाहिए, x z by y square चाहिए। ठीक है, x z by y square. ठीक है, अब मैं अगर फर्स्ट और थर्ड को ही लेता हूँ, again first and third equation, but इस बार है ना क्या करेंगे हम इक्वेशन वन को पहले टू से मल्टीप्लाई करेंगे, राइट। हम क्या करेंगे, एक्स को घटाने की कोशिश करेंगे यहाँ से। ओके बच्चों, तो two x plus twenty two y plus six z, ये फर्स्ट इक्वेशन बन जाएगा। Second two x plus four y minus three z, and let subtract, subtract करेंगे तो ये एटीन वाई हो जाएगा और ये प्लस नाइन जेड हो जाएगा बच्चों। तो यहाँ से eighteen y is equal to minus nine z. ठीक है, तो अगर आप जेड बाई वाई निकालने की कोशिश करेंगे तो क्या होगा, माइनस टू होगा। नाउ अगर आपने देखा आपने चाहिए क्या था, x z by y square चाहिए था, तो इसको मैं x by y into z by y, इसीलिए मैंने वो इक्वेशन को, राइट, आप समझ रहे होंगे अब क्यों किया था। तो minus five into minus two, तो answer comes out to be equal to ten. मुझे क्या चाहिए ना वो थोड़ा देखना चाहिए, x z by y square, तो मैं x by y z by y दोनों ला सकता हूँ। और वो कैसे लानी है, आपके पास जो इक्वेशन चाहिए ना इनको सॉल्व करके लानी है। तो आपने देखा कितना इजीली सॉल्व होते हैं क्वेश्चंस ना, plus ten is our answer, तो ऑप्शन थर्ड। तो एक बहुत छोटा सा कॉन्सेप्ट है जो आपको चार मार्क्स हमेशा देके जा सकता है। ऐसे और क्वेश्चंस आपको प्रैक्टिस करने चाहिए, ठीक है, सिमिलर क्वेश्चन आपको प्रैक्टिस करने चाहिए। प्रैक्टिस के लिए मैं whatsapp group पे असाइनमेंट डालूंगा, तो प्लीज़ ज्वाइन करिएगा, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, बॉक्स में आपको ना मेरा व्हाट्सएप का लिंक मिलेगा, प्लीज़ देखिएगा। आप बोर्ड्स और सीईटी के लिए प्रिपेयर करना चाह रहे हो तो अगले छः महीने के लिए एक फ्री कोर्स लॉन्च किया है नून एकेडमी के नाम से, ठीक है, तो आप उसे भी ज्वाइन कर सकते हो, लिंक है ग्रुप में, ठीक है, तो प्लीज़ देखिएगा, सो ज्वाइन करिएगा। ओके, telegram चैनल भी आप ज्वाइन कर सकते हो GanitAnk का। तो बच्चों बेस्ट विशेष है, आप राइट अच्छे से प्रिपेयर करते रहिए और डेली आपको ऐसे last minute revision का एक एक टॉपिक मिलता रहेगा, तो स्टे कनेक्टेड। Thank you.